समर्थकों के लिए वो दो टूक बातें करने वाले प्रभावी नेता हैं तो विरोधियों को उनका अंदाज कतई पसंद नहीं आता। जो भी हो, पर ट्रंप का कार्यकाल अलग ही रहा। वो एक अरबपति कारोबारी हैं जिन्होंने अमरीकी राजनीति को अपने खास अंदाज में चलाया और दुनिया को उनका संदेश साफ था।
From this day forward, it's going to be only America first.
राष्ट्रपति बनने के बाद भी वो नरम नहीं पड़े और ट्विटर के इस्तेमाल में राष्ट्रपति पद की गरिमा को अपने ही मुखर अंदाज में परिभाषित किया। सुप्रीम कोर्ट में तीन कंजर्वेटिव जजों की नियुक्ति का फैसला शायद उनके कार्यकाल की सबसे उल्लेखनीय उपलब्धि मानी जाएगी। उनके कार्यकाल में देश में व्यापक स्तर पर विभाजन देखने को मिला। जॉर्ज फ्लॉयड की मौत के बाद जब प्रदर्शनकारियों ने सड़कों का रुख किया तो ट्रंप ने उन्हें भी निशाना बनाया।
They're working today and probably tomorrow to clean out uh, this beehive of, of terrorists.
ट्रंप लगातार अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं और समझौतों का अनादर करते रहे। उन्होंने वैश्विक जलवायु परिवर्तन समझौते से अमेरिका को बाहर कर लिया। व्यापार सहयोगियों के प्रति रवैये और सीरियाई युद्ध पर उनके रुख ने पश्चिमी नेताओं को हैरान किया। ट्रंप के कोरोना वायरस को कमतर आंकने से स्वास्थ्य अधिकारी खासे परेशान रहे। वो अप्रमाणित दवाइयों की वकालत करते रहे, चुनावी रैलियां करते रहे जहां कुछ ही लोग मास्क में नजर आते थे। आखिरकार वो खुद भी कोरोना से संक्रमित हुए और इलाज के लिए उन्हें अस्पताल भी जाना पड़ा। हालांकि उन्होंने जल्द ही हैरान करने वाली वापसी की जब सर्वे में उन्हें जो बाइडन से पीछे दिखाया जा रहा था। अपने पूरे कार्यकाल के दौरान ट्रंप एक बेपरवाह और आक्रामक नेता के तौर पर नजर आए, लेकिन गोरे और कामकाजी अमरीकियों में उम्मीदें जगाने वाला उनका असाधारण अंदाज आखिरकार उन्हें दोबारा राष्ट्रपति बनाने के काम न आ सका।